नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जियोग्राफी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो mainly previous HPSSC Hamirpur के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स, ये जितने भी क्वेश्चंस के मैं आपको आंसर बताऊंगा वो आंसर की के अकॉर्डिंग ही बताऊंगा। अगर आपको लगता है किसी क्वेश्चंस का मैं किसी क्वेश्चन का मैंने आंसर गलत बता दिया है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। तो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आज हम जितने भी डिस्कस करेंगे ये आपको आगामी S P J B T commission, S I conductor, J O I T post code नौ सौ पैंसठ और जितने भी वेरियस एग्ज़ाम कंडक्ट किए जा रहे हैं हमीरपुर बोर्ड द्वारा, उन सभी एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है कि कौन सा सबसे छोटा ग्रह है? तो which which is the smallest planet. तो सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है। बुध जो है ये सबसे छोटा ग्रह है, स्मॉलेस्ट प्लैनेट है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Mercury is the smallest planet. आपको पता होगा ये सबसे छोटा और निकट ग्रह है। बुध ग्रह जो है वो आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगर आपसे पूछा जाए कि सौर मंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है, ये आठ ग्रह हैं और सबसे बड़ा ग्रह, सबसे छोटा तो आपको पता है कि मरकरी है, और अगर आपसे सबसे बड़ा पूछा जाए तो बृहस्पति जो होगा वो सबसे बड़ा ग्रह है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। सबसे छोटा ग्रह जो है वो आपका बुध है। उसके बाद क्वेश्चन आपसे और भी पूछ सकते हैं इसमें कि सबसे अधिक चमकीला ग्रह कौन सा। अगर आपसे चमकीला ग्रह पूछा जाए तो वो शुक्र जो होगा वो आपका सबसे चमकीला ग्रह होगा। अगर नीला ग्रह पूछा जाए, नीला ग्रह किसे कहते हैं? ये पृथ्वी को जो है वो आपको नीला ग्रह कहते हैं। तो अगर लाल ग्रह, लाल ग्रह अगर आपसे पूछा जाता है तो वो मंगल ग्रह को जो लाल ग्रह भी कहते हैं। और सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए जो है बुध जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि प्रकाश वर्ष जो है वो किसकी इकाई है? Light year is the unit of. तो लाइट ईयर जो है वो किसकी इकाई है, किसकी यूनिट है? ये डिस्टेंस की है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। लाइट ईयर जो है वो आपकी डिस्टेंस यानी कि दूरी की इकाई है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो फ्रेंड्स, इन क्वेश्चंस के आपने शॉर्ट फॉर्म में नोट्स जरूर बना लेने हैं क्योंकि ये आपको रिवीजन के टाइम काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री में बोला गया है कि निम्नलिखित में से किसका हमारे वायुमंडल में सर्वाधिक प्रतिशत है? Which of the following has the highest percentage in our atmosphere. ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है। नाइट्रोजन जो है इस क्वेश्चन का राइट राइट आंसर है। हमारे वायुमंडल में जो नाइट्रोजन की परसेंटेज परसेंटेज है वो सबसे ज़्यादा है। आप आपसे पूछ सकते हैं कि नाइट्रोजन की परसेंटेज कितनी है, तो ये आपकी seventy eight point zero eight four जो है, seventy eight point zero eight four percent जो है वो आपकी हमारे वायुमंडल में एटमॉस्फेयर में ये नाइट्रोजन की परसेंटेज है। उसके बाद जो बात करते हैं वो ऑक्सीजन की है। ऑक्सीजन की अराउंड ट्वेंटी वन परसेंट है, twenty point ninety nine percent है, यानी कि ट्वेंटी वन परसेंट के नज़दीक है। और आर्गन जो है, आर्गन की जो परसेंटेज है ये भी आपसे पूछ सकते हैं, आर्गन की zero point nine three two है। कितनी है? Zero point nine three two जो है वो आपकी ऑक्सीजन की है। कार्बन डाइऑक्साइड की अगर आपसे पूछा जाए तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री ये कार्बन डाइऑक्साइड की है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री जो है वो आपकी कार्बन डाइऑक्साइड की है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नाइट्रोजन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। हमारे वायुमंडल में सर्वाधिक परसेंटेज जो है, प्रतिशत जो है वो आपकी नाइट्रोजन की है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि दक्षिणी अर्धगोलार्ध में सबसे लंबा दिवस कौन सा है? Longest day in the southern hemisphere is. ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, बाईस दिसंबर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ये दक्षिणी अर्धगोलार्ध में बाईस दिसंबर जो है वो सबसे लंबा दिन है। इस दिन होता क्या है ये भी आपने याद रखना है। क्या होता है? बाईस दिसंबर को सूर्य मकर रेखा पर लंबवत पड़ता है, जिससे दक्षिणी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु होती है, अर्थात दिन बड़े और रातें छोटी होती हैं। जबकि उत्तरी गोलार्ध में क्या होता है? सूर्य तिरछा चमकता है, जिससे दिन छोटे व रातें बड़ी होती हैं और गर्मी कम होने से गर्मी कम होने से जाड़े की जाड़े की ऋतु होती है। ये भी आपने याद रखना है, जिस कारण दक्षिणी अर्धगोलार्ध में बाईस दिसंबर जो है वो सबसे लंबा दिन है। इस दिन क्या होता है? दिन जो होते हैं वो बड़े होते हैं और रातें छोटी होती हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। बाईस दिसंबर जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, रूस ने कितने टाइम जोन का स्वीकार किया है? Russia has adopted how many time zones. ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, ग्यारह ग्यारह टाइम जोन को स्वीकार किया है रशिया ने। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आपको पता होगा कि विश्व को चौबीस समय जोन में विभाजित किया गया है। ये विभाजन ग्रीनविच मीन टाइम व मा, मानक समय में एक घंटे के अंतराल के आधार पर है। ग्रीनविच जो है वो याम्योत्तर जीरो डिग्री देशांतर पर है, जो कि ग्रीनलैंड व नॉर्वेजियन सागर व Britain, France, Spain, Algeria, Mali और बुर्किना फासो, घाना व दक्षिण अटलांटिक से गुजरता है। वैसे ही जिनका जिन देशों का क्षेत्रफल जो है वो सबसे अधिक है, वहाँ एक से अधिक समय जोन की आवश्यकता पड़ती है। जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका में सात, यूएसए भी पूछ सकते हैं, यूएसए में सात और सात समय जोन व रूस में ग्यारह समय जोन है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। जिन भी जिन भी कंट्रीज़ का एरिया क्षेत्रफल ज़्यादा है वहाँ एक से अधिक समय जोन की आवश्यकता पड़ती है। यूएसए में सात समय जोन है और रशिया में ग्यारह समय टाइम जोन्स हैं। तो ऑप्शन नंबर डी जो है, सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
अगला प्रश्न है, पृथ्वी के वायुमंडल में मुख्य प्लेट्स की कुल संख्या कितनी है? Total number of major plates in earth atmosphere is. तो क्वेश्चन नंबर 46 का जो करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी है, सात जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। पृथ्वी के वायुमंडल में जो मुख्य प्लेट्स की संख्या है वो सात है। क्वेश्चन नंबर 47 पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि which of the following waves cause causes most of the earthquake structural damage. निम्नलिखित में से कौन सी तरंगें जो हैं वो ज़्यादातर भूकंप की ढांचागत क्षति कारित करती हैं? तो सरफेस वेव्स जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। फ्रेंड्स, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि इन क्वेश्चंस के अपने शॉर्ट फॉर्म में नोट्स जरूर बना लेने हैं, क्योंकि आपको रिवीजन के टाइम काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। क्वेश्चन नंबर 48 पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि शैल किस प्रकार की चट्टान है? Shale is which type of rock. Question number 48 भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, अवसादी चट्टान जो है, सेडिमेंट्री रॉक है ये। Shale is which type of rock, ये ऑप्शन डी बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आपको पता होगा कि अवसादी चट्टानें कौन सी होती हैं, ये भी आपने याद रखना है। अवसादी चट्टानें होती हैं कि अपरदन की प्रक्रिया द्वारा पूर्व विद्यमान शैलों अथवा जैविक स्रोतों से प्राप्त पदार्थों से बनी शैलें अवसादी शैलें या चट्टानें कहलाती हैं। ये संपूर्ण भूपृष्ठ के पचहत्तर प्रतिशत भाग पर पाई जाती हैं, ये आपने याद रखना है। ये भू संपूर्ण भूपृष्ठ के 75% भाग पर पाई जाती हैं। अधिकतर जीवाश्म एवं खनिज तेल इन्हीं चट्टानों में पाए जाते हैं। आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि अधिकतर जो खनिज तेल होते हैं वो किन चट्टानों में पाए जाते हैं, तो ये आपने रखना है, अवसादी चट्टानों में ये पाए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 49 में बोला गया कि किस वायुमंडलीय वायुमंडलीय परत में तापमान व्युत्क्रम की घटना होती है? The phenomenon of temperature inversion occurs in which atmosphere layer. तो क्वेश्चन नंबर 49 भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, ट्रोपोस्फेयर जो है, क्षोभ मंडल जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्षोभ मंडल में वायुमंडलीय परत में तापमान व्युत्क्रम की घटना होती है। टेम्परेचर इन्वर्सन इन्वर्सन जो है वो आपका क्षोभ मंडल ट्रोपोस्फेयर में होता है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। आपको पता होगा कि क्षोभ मंडल के बारे में कुछ डिस्कस कर लेते हैं। ये वायुमंडल की जो सबसे निचली परत है, इस परत की जो ऊंचाई है वो भूमध्य रेखा पर 16 किलोमीटर तथा ध्रुवों पर 8 किलोमीटर है। क्षोभ मंडल में समस्त मौसमी परिवर्तन होते हैं, ये भी आपने याद रखना है, जिस कारण इसे परिवर्तन मंडल भी कहा जाता है। और उसके बाद इस परत में प्रत्येक 165 मीटर की ऊंचाई पर जाने पर एक डिग्री सेल्सियस ताप का ह्रास होता है, जिसे ताप की सामान्य ह्रास दर कहते हैं। उसके बाद बात करते हैं हम समताप मंडल जो है, समताप मंडल जो है वो क्षोभ सीमा के ऊपर स्थित परत जो भूमध्य रेखा के लगभग 18 किलोमीटर पर तथा ध्रुवों पर 50 किलोमीटर तक होती है, जिसे समताप मंडल कहती है कहते हैं। इस परत के निचले भाग में तापमान जो है वो स्थिर रहता है, इसलिए इसे समताप मंडल कहते हैं।
उसके बाद ये मौसमी संबंधी घटनाओं से मुक्त है, इसलिए वायुयान की उड़ान के लिए आदर्श परत है। ये आपने याद रखना है, जो वायुयान की उड़ान के लिए जो आदर्श परत है वो समताप मंडल ही है। इस मंडल में 15 से 35 किलोमीटर के बीच ओजोन गैस पाई जाती है जो पराबैंगनी किरणों का अवशोषण करती है। तो समताप मंडल में ही ओजोन परत, ओजोन गैस जो है वो पाई जाती है, ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद मध्य मंडल की बात करते हैं। मध्य मंडल में क्या होता है? मध्य मंडल का जो विस्तार है वो सागर तल से 50 से 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है। इस मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान में पुनः गिरावट होने लगती है, टेम्परेचर जो होता है वो डिक्रीज होने लगता है। उसके बाद लास्ट जो है आयन मंडल जो है, आयनोस्फीयर जो है, इसमें पृथ्वी सतह से ये 80 से 640 किलोमीटर की ऊंचाई तक आयन, आयन मंडल पाया जाता है। ऊंचाई के साथ इस मंडल में तापमान में भी वृद्धि होती है, तापमान टेम्परेचर इंक्रीज होता है। यहाँ पर विद्युत चुंबकीय कण पाए जाते हैं तथा रेडियो तरंगों का परावर्तन होता है। कहाँ पर? आयनोस्फीयर में। तो ऑप्शन नंबर सी ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्षोभ मंडल जो है, ट्रोपोस्फीयर जो है वो ये इस परत में तापमान व्युत्क्रम की घटना होती है, टेम्परेचर इन्वर्सन जो है वो आपका अकर करता है ट्रोपोस्फीयर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरिकेन किस क्षेत्र में होता है? Hurricanes occur in which region? तो ये कैरेबियन सी में होता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। हरिकेन जो है वो आपका कैरेबियन सी में के क्षेत्र में होता है। क्वेश्चन नंबर 51 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 51 में बोला गया है कि ये गहन समुद्री मैदान प्लेन को ये भी कहा जाता है, deep sea plains is also called as. तो इसे क्या कहते हैं? इसे वितलीय प्लेन कहते हैं। ऑप्शन नंबर तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Deep sea plains is also called abyssal plains, तो वितलीय प्लेन कहते हैं। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न, लाहौर जो है वो किस नदी के किनारे स्थित है? Lahore is located along the bank of which river. Lahore आपको पता ही है पाकिस्तान में है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ये रावी नदी के किनारे स्थित है। आपने कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है कि हैदराबाद शहर जो है वो किस नदी के किनारे स्थित है। लाहौर जो है वो आपका रावी नदी के किनारे स्थित है। कमेंट सेक्शन में आपने जरूर बताना कि हैदराबाद नगर जो है, शहर जो है वो आपका किस नदी के किनारे स्थित है। अगला प्रश्न है, इसमें बोला गया कि टाटा जल परियोजना किस नदी पर निर्मित है? Tata hydel project is constructed on which river. तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का मुझे डाउट है। इस क्वेश्चन को मैं अगर आपको इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर पता है तो आपने कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है कि टाटा हाइडल प्रोजेक्ट जो है वो किस नदी पर कंस्ट्रक्ट हो रहा है, किस नदी पर निर्मित है, ये भी आपने कमेंट सेक्शन में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, किस भारतीय राज्य में रत्नागिरी मैंग्रोव स्थित है? Ratnagiri mangrove is located in which Indian state? तो ये महाराष्ट्र जो है, महाराष्ट्र जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। महाराष्ट्र राज्य में रत्नागिरी मैंग्रोव स्थित है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, कौन सी बागान फसल नहीं है? Which is not a plantation crop. तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में का मुझे आई थिंक इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, मिर्च जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। लेकिन फिर भी कन्फर्म करने के लिए आपने इस कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है कि कौन सी प्लांटेशन क्रॉप नहीं है। इसमें मुझे कन्फ्यूज़न है मिर्च या तंबाकू में।
तो देखते हैं कि ऑप्शन नंबर ए इस, इस क्वेश्चन का करेक्ट है या फिर सी है। तो आई थिंक मुझे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए लग रहा है, मिर्च जो है वो बागान फसल नहीं है। आपने ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। आज हमने जियोग्राफी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जो प्रीवियस HPSSC हमीरपुर के एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो थैंक यू फ्रेंड्स।